दोस्तों नमस्कार, फिर से एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों Sahara India का ताज़ा update, Sahara helpline number 2023। देश में लगभग बहुत से ऐसे लोग हैं जो अपनी गाड़ी कमाई का कुछ ना कुछ पैसा बचाकर अपनी भविष्य के लिए, बुरे वक्त के लिए और बच्चों की पढ़ाई, शादी विवाह के लिए पैसे को जमा किया करते थे। पैसा उन्होंने Sahara India में निवेश किए हैं। देश भर के जानी मानी कंपनी Sahara India में लोग पैसा को निवेश किया करते थे। भारत में लगभग सभी मध्यवर्गीय लोगों का पैसा Sahara India में निवेश किया गया था। वह ये सोचकर अपना पैसा को निवेश किए थे कि भविष्य में आगे चलकर यह पैसा उनके काम आएगा, लेकिन लगभग 12 से 13 सालों से निवेशकों का पैसा भुगतान नहीं किया जा रहा है। तो चलिए जानते हैं आज की संपूर्ण खबर को विस्तार से। तो वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन घंटी को ऑल कर ले ऐसे ही रिलेटिव खबरों के लिए। भारत में लगभग सभी मध्यवर्गीय लोगों का पैसा Sahara India में निवेश किया गया है और उनका मैच्योरिटी पूरा हो जाने के बावजूद भी उनको पैसे को निवेश नहीं किया जा रहा है। लोग धरना प्रदर्शन की ओर कदम रख रहे हैं। कई कई जगहों पर तो धरना प्रदर्शन शुरुआत भी हो चुकी है। इसी के चलते निवेशकों के लिए हेल्पलाइन नंबर को जारी कर दिया गया है। आप सभी जानते हैं बहुत से निवेशकों का Sahara India में पैसा फंसा हुआ है, लेकिन यहाँ सहारा और सेबी का मामले के बीच में पैसा फंसा हुआ है या निवेशकों का भुगतान नहीं किया जा रहा है। इसी बीच Sahara India का हेल्पलाइन नंबर जारी कर दिया गया है, जिससे लोगों का शिकायत करने में आसानी हो सकती है। बताया जाता है कि C CBI consumer helpline number से लोगों को मदद लेनी पड़ती है। इसके लिए कहीं कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही शिकायत को दर्ज करा सकते हैं और सेबी से क्लेम कर सकते हैं। कुछ दशक के दौरान Sahara India की दो कंपनी निवेशकों को करोड़ों रुपए के रिफंड अभी तक किया है और रीपेमेंट के विशेष रूप से बताया गया कि बैंक खाते में जमा राशि बढ़ाकर अब चौबीस हज़ार करोड़ रुपए से अधिक हो चुकी है। जानकारी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार हमें प्राप्त हुई है। और ये भी हेल्पलाइन नंबर्स के लिए आपको toll free number one eight double zero double two seven five seven five पर सुबह नौ बजे से शाम छः बजे तक के बीच काल अपनी शिकायतें बतानी होगी। इसके सा, इसके साथ ही Sahara India refund के लिए अपनी शिकायत भी दर्ज करा सकते हैं। Sahara India से जुड़ी ताज़ा खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन घंटी को ऑल कर ले। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।